chehra kya dekhte ho, दिल में उतर कर देखो। खूबसूरत है वो, दिल का मेहमान है, मेरे महबूब की ये ही पहचान। तुम्हें छेड़े हवा चंचल,
शरारत।
dil jabse tut gaya, कैसे कहें कैसे जी।
जब हाले दिल तुमसे कहने को मैं मिलने आती, मिले तुमसे बिछड़ के हम, मेरे साजन दुआ करना।
दोस्तों कुछ फिल्में ऐसी होती हैं जो दोस्तों म्यूजिक के कारण सुपरहिट हो जाती हैं। ऐसी ही एक फिल्म है, इसका नाम है salaami, जिसके अभी मैंने गानों की झलकियां आपको सुनाई और उम्मीद करता हूं कि इसके सभी गाने बहुत अच्छे हैं, सुपरहिट गाने हैं और उस ज़माने के युवाओं के दिलों पे राज करते थे। और उस फिल्म का नाम है salaami और उसका कारण है इस फिल्म के गानों का म्यूजिक। जी हाँ दोस्तों, म्यूजिक। और म्यूजिक किसने दिया था आप जानते हैं और उस जोड़ी को अच्छी तरीके से आप पहचानते हैं और कहीं ना कहीं आपके दिलों पर भी वो जोड़ी राज करती है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ 90s की सुपरहिट जोड़ी nadeem shravan की। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि इस फिल्म में म्यूजिक nadeem shravan का था। फिल्म इसीलिए हिट हुई थी क्योंकि इसके गाने दोस्तों बहुत ही अच्छे थे, सुपर हिट गाने थे और एक भी गाना इसका बेकार नहीं था। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपने सुने जरूर होंगे। तो आज के वीडियो में भी हम ले जाएंगे आपको वही nadeem shravan के स्वर्णिम दशक में और करेंगे वीनस कंपनी पर आई salaami film की audio cassette का रिव्यू। जी हाँ दोस्तों, और इसकी संपूर्ण जानकारी भी देंगे और इसके कुछ दोस्तों गानों की झलकियाँ तो सुनाएंगे ही और साथ में कुछ Unknown Facts भी बताएंगे। तो वीडियो एंड तक देखना, अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना। दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि 1993 की जो टॉप 10 audio cassette थी ना, उनमें दोस्तों 10वें नंबर पर सबसे ज़्यादा बिकने वाली ये audio cassette थी जिसका नाम था salaami और इसकी 22 लाख audio cassette बिक गई थी। जी हाँ दोस्तों, 22 लाख। और किस कंपनी की थी? वीनस कंपनी की। तो वही 22 लाख audio cassette में से ये वाली कैसेट हम आपको दिखाएंगे जो कि 22 लाख audio cassette बिकी थी और ये मास्टर audio cassette है। जी हाँ दोस्तों, मास्टर। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं salaami film का audio cassette review. तो फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमारे पास salaami film की तीन audio cassette हैं, दो है सिंगल और एक है कॉम्बो। कॉम्बो भी बड़ा प्यारा है पहचान के साथ में, वो भी दिखाऊंगा आपको। सबसे पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा जो 22 लाख audio cassette बिकी थी उनमें एक ये कैसेट है जिसको हम मास्टर audio cassette कहते हैं। जी हाँ दोस्तों, मास्टर audio cassette.
तो ये देख सकते हैं वीनस कंपनी की मास्टर audio cassette, यहाँ पर लिखा है वीनस स्टीरियो और यहाँ पर बहुत ही प्यारा इस फिल्म के हीरो और हीरोइन का फोटो लगा हुआ है, जैसे कि अयूब खान साहब हैं, जैसा कि आप जानते हैं। और यहाँ पर लिखा है salaami, जी हाँ दोस्तों salaami. और जैसा कि आप देख सकते हैं इसके प्रोड्यूसर तेस मिर्ज़ा जी हैं, डायरेक्टर इसके शाहरुख सुल्तान साहब हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें लिरिक्स समीर साहब के हैं और अनवर सागर के हैं, सुरेंद्र सेठी जी के हैं और मदन पाल के हैं। और म्यूजिक, चलो दोस्तों आप खुद ही देख लो, म्यूजिक बहुत ही प्यारी जोड़ी का है जिसका नाम है nadeem shravan. और ये फिल्म हिट होने का कारण यही था कि इसमें जो गाने थे इसका म्यूजिक बहुत ही शानदार था, तो लोग गाने सुन सुनकर उस ज़माने में फिल्म देखा करते थे। जैसा कि आप जानते हैं कि म्यूजिक कैसेट आती थी मार्केट में पहले, और जब हम गाने सुनते थे तो लगता था कि यार इस फिल्म में इतने अच्छा म्यूजिक है, इतने अच्छे गाने हैं, तो फिल्म कैसी होगी। तो उसी कारण दोस्तों ये फिल्म हिट हुई थी, सिर्फ गानों के कारण। जी हाँ दोस्तों, और उसका संपूर्ण योगदान nadeem shravan को जाता है। तो यहाँ पर लिखा है म्यूजिक nadeem shravan, और यहाँ पर देख सकते हैं वीनस का लोगो salaami लिखा हुआ है। और यहाँ पर हमारी बहुत ही खूबसूरत जोड़ी का फ़ोटो बना हुआ है दोस्तों। ये नदीम जी हैं, ये श्रवण जी हैं। श्रवण जी तो अब इस दुनिया में नहीं है, हमें छोड़कर चले गए। तो दोस्तों बहुत याद आती है जब जब मैं ऐसी कैसेट सुनता हूँ उस ज़माने की, तो दोस्तों मुझे इस जोड़ी की बहुत याद आती है। और श्रवण जी नहीं है तो हम यही चाहते हैं कि उनका संगीत ऐसे ही गूंजता रहे और हम आने वाली पीढ़ियाँ भी इस संगीत को सुनते रहें। म्यूजिक nadeem shravan लिखा हुआ है। और यदि हम इधर की बात करें तो इधर इस फिल्म के गाने लिखे हुए हैं, अभी पढ़ के दिखाऊंगा, गाने बहुत ही प्यारे हैं। और इधर बात करें तो आप देख सकते हैं पैकिंग जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे। फाइनली ये मास्टर audio cassette है क्योंकि इसकी पैकिंग जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे की है। चलिए मास्टर कैसेट दिखाता हूँ। तो ये देख लीजिए दोस्तों मास्टर कैसेट। मास्टर कैसेट की पहचान यहाँ पर salaami लिखा हुआ है, यहाँ पर सारे इसके गाने लिखे हुए हैं, वीनस लिखा हुआ है और ये साइड ए है। जी हाँ दोस्तों, ये साइड ए है, यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये मास्टर कैसेट की पहचान होती है, या तो यहाँ स्लिप लगी होती, वहाँ पर salaami लिखा होता, गाने भी लिखे होते। उस ज़माने में ऐसी मास्टर फर्स्ट लोड की आया करती थी। ये साइड ए है और ये साइड बी है, यहाँ पर भी salaami आप देख सकते हैं लिखा हुआ है और यहाँ पर इसके गाने लिखे हुए हैं। साइड बी है और ये साइड ए है, ठीक है। और ये कैसेट बहुत अच्छी है, अभी मैंने जो गाने की झलकियाँ सुनाई इसी से सुनाई थी, बहुत ही अच्छी चलती है। और जब मैं एक कैसेट अपने डेक में सुनता हूँ ना तो वो दोस्तों म्यूजिक सेंटर वाला पुराना दशक मुझे याद आ जाता है, जो कि आज के ज़माने की एम पी थ्री सुनने में मुझे बिल्कुल भी नहीं आता। चलिए अब आपको दिखाते हैं हम कवर। कवर हमारे पास कैसा है ये देख लीजिए, कवर थोड़ा सा फट गया है, ये इस प्रकार का कवर था, बहुत दिन रखे हुए हैं। तो चलिए इधर से दिखाते हैं। और इधर आप देख सकते हैं इसमें एक बहुत ही प्यारा आपको म्यूजिकल ट्रेलर मिल जाता है, खून का सिंदूर का ये फोटो लगा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है salaami और अयूब खान साहब का और फोटो लगा हुआ है। और यहाँ पर देख सकते हैं salaami का आपको पोस्टर देखने को मिल जाता है, यहाँ पर गाने लिखे हैं।
तो चलिए अब हम इधर से देख लेते हैं। तो इधर salaami लिखा हुआ है, पूरी जानकारी अभी आपको मैंने पढ़ के दिखाई थी। मेन हाईलाइट nadeem shravan है और इनके म्यूजिक के कारण ये फिल्म हिट हुई थी, क्योंकि लोग गाने सुनकर फिल्म देखने जाते थे उस ज़माने में, तो उस ज़माने में ये फिल्म हिट हुई थी। चलिए हम गानों की बात कर लेते हैं। तो गाने दोस्तों इसके पूरे ही मुझे पर्सनली अच्छे लगते हैं। यदि आपको दोस्तों इन गानों में से कौन से गाने सबसे ज़्यादा पसंद है मुझे कमेंट बताना। एक गाना हो तो एक लिख सकते हैं, दो गाना हो तो दो लिख सकते हैं। और यदि आप भी nadeem shravan के प्रशंसक हैं तो भी बता सकते हैं कि हमने इस फिल्म के कौन कौन से गाने ज़्यादा पसंद हैं। साइड ए का पहला गाना है chehra kya dekhte ho दिल में उतर कर देखो ना। ये, ये गाने थे दोस्तों हमारे ज़माने के। आप, आप देखो गाने के टाइटल सॉन्ग सुनो, chehra kya dekhte ho दिल में उतर कर देखो ना, आशा भोसले और कुमार सानू की आवाज़ में। साइड ए का दूसरा गाना है खूबसूरत है वो दिल का मेहमान है, मेरे महबूब की यही पहचान है, कुमार सानू की आवाज़ में बहुत ही खूबसूरत गाना दोस्तों। और साइड ए का तीसरा गाना है तुम्हें छेड़े हवा चंचल, जिसमें आवाज़ें हैं कुमार सानू एवं अलका याग्निक की। साइड ए का लास्ट गाना है dil jabse tut gaya कैसे कहें कैसे जीते हैं। ये गाना भी दोस्तों उस ज़माने में धूम मचाता था, पंकज उधास एवं अलका याग्निक की आवाज़ में। गाने दोस्तों इसके चार ही अच्छे हैं साइड ए के। चलिए साइड बी की बात कर लेते हैं। साइड बी में पहला गाना है बस एक तमन्ना है, ये गाना भी बहुत अच्छा है कुमार सानू अलका याग्निक की आवाज़ में। साइड बी का दूसरा गाना है जब हाले दिल तुमको कहें, ये गाना भी बहुत अच्छा है दोस्तों और सुनने लायक है अलका याग्निक की आवाज़ में। साइड बी का चौथा, साइड बी का तीसरा गाना है मिले तुमसे बिछड़ कर हम मेरे साजन दुआ करना। जी हाँ दोस्तों, मिले तुमसे बिछड़ कर हम मेरे साजन दुआ करना, ये गाना बहुत ज़्यादा सुपरहिट है कुमार सानू और कविता कृष्णमूर्ति की आवाज़ में। का जो चौथा गाना है वो है दोस्तों dil jabse tut gaya, ये गाना भी बहुत अच्छा है पंकज उधास की आवाज़ में। साइड बी का पांचवा गाना है जब हाले दिल, ये सैड सॉन्ग है अलका याग्निक की आवाज़ में। अब मैंने आपको पाँच और चार नौ गाने पढ़कर दिखाए, सारी जानकारी बताई। अब इनमें मुझे पर्सनली बहुत अच्छे गाने लगते हैं इसके चार पांच गाने। आपको कौन से गाने ज़्यादा अच्छे लगते हैं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और ये मास्टर कैसेट का आपको कवर दिखा दिया है salaami का मैंने, ठीक है। और ये रही कैसेट। चलिए अब इस कैसेट को हम रखते हैं साइड में। अब हम आपको दूसरी कैसेट दिखाते हैं। हमारे पास ये थी पहले नंबर की, ये है दोस्तों दूसरे नंबर की। पोस्टर बदल गया है पूरा, यहाँ पर देख सकते हैं अयूब खान साहब का फोटो दिख रहा है। लिरिक्स समीर के हैं, म्यूजिक यहाँ पर लिखा है nadeem shravan का, सारी जानकारी यहाँ पर लिखी हुई है। वीनस की स्टीरियो है, यहाँ पर देख सकते हैं, आपको थोड़ा अलग दिखेगा, वीनस का लोगो salaami लिखा हुआ है। समीर साहब का भी फोटो यहाँ पर आप देख सकते हैं और हमारी बहुत ही खूबसूरत जोड़ी nadeem shravan का फोटो भी आप देख सकते हैं। जब ये फोटो आता था ना कैसेट पे तो दोस्तों हम समझ जाते थे इस कैसेट में बहुत अच्छे गाने होंगे। यहाँ पर इसके गाने लिखे हुए हैं सारे, जो भी आपको पढ़ के दिखाई दिए। पैकिंग की बात करें तो जुलाई 2008 की पैकिंग है और फाइनली ये कैसेट बिल्कुल पैक है। मैंने अभी इसकी पैकिंग को अनबॉक्स नहीं किया, मतलब सील्ड खोली नहीं है मैंने, दिखाने के लिए आपको रख दी है। दो कैसेट हो गई, चलिए तीसरी दिखा देते हैं।
तीसरी है हमारे पास बहुत ही प्यारा कॉम्बो पहचान के साथ में, यहाँ पर salaami है साइड बी में और ए में है पहचान, म्यूजिक nadeem shravan का बहुत ही प्यारा फोटो, इधर वीनस का लोगो, पहचान salaami लिखा हुआ है। यहाँ पर लिखे हुए हैं salaami के गाने और इधर लिखे हैं दोस्तों किसके गाने, पहचान के गाने। ये पहचान के गाने हैं और ये salaami के गाने हैं। salaami के फाइनली पांच गाने इसमें दिए हुए हैं। पैकिंग की बात करें तो जुलाई उन्नीस सौ छियानवे की पैकिंग है, मतलब ये बात की कैसेट है। कैसेट दिखा देते हैं आपको, ये देख लीजिए म्यूजिक का इसमें लिखा हुआ है। ये भी दोस्तों बहुत ही प्यारी कैसेट है, मास्टर की कैटेगरी में आती है कैसेट भी। चलिए आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं salaami लिखा हुआ है, पहचान लिखा हुआ है, बहुत ही पुरानी कैसेट है। कवर आपको मैंने फाइनली दिखा दिया। चलिए अब हम इस फिल्म की संपूर्ण जानकारी दे देते हैं आपको कि फिल्म कैसी थी और हिट होने का क्या कारण था। उसके बाद इसके गानों की झलकियाँ भी सुना देते हैं और इस फिल्म की कुछ अनसुनी बातें भी आपको दिखा देते हैं। तो चलिए वीडियो कंटिन्यू करते हैं।
chehra kya dekhte ho, दिल में उतर कर देखो। खूबसूरत है वो, दिल का मेहमान है, मेरे महबूब की ये ही पहचान। तुम्हें छेड़े हवा चंचल,
शरारत
dil jabse tut gaya, कैसे कहें कैसे जी।
जब हाले दिल तुमसे कहने को मैं मिलने आती, मिले तुमसे बिछड़ के हम, मेरे साजन दुआ करना।
दोस्तों salaami उन्नीस सौ चौरानवे की हिंदी भाषा की एक बहुत ही प्यारी फिल्म थी। इस फिल्म में हमको मुख्य भूमिकाओं में नजर आए थे आयुब खान, रोशनी जाफरी एवं संयुक्ता। और दोस्तों इसको केवल इसके सुंदर रूमानी गीतों के लिए जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, इस फिल्म को केवल इसके सुंदर और रूमानी गीतों के लिए जाना जाता है और उसका श्रेय जाता है हमारी म्यूजिक डायरेक्टर जोड़ी nadeem shravan को। इस फिल्म के गीतों को उन्नीस सौ नब्बे के दशक में सबसे मधुर गीतों में माना जाता था। फिल्म की सफलता इसके साउंड ट्रैक को दी जाती है। तो चलिए दोस्तों, अब हम इस फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें भी आपको बता देते हैं। फैक्ट नंबर वन, दोस्तों क्या आप जानते हैं कि इस फिल्म का पहले क्या नाम होने वाला था? गुलफाम। जी हाँ दोस्तों, गुलफाम। लेकिन किसी वित्तीय मुद्दे के कारण इसके गुलफाम नाम को स्थगित कर दिया गया था। उसका कारण ये था कि बिंदा ठाकरे की एक रुकी हुई फिल्म थी जिसका नाम भी गुलफाम था, जो कि उन्नीस सौ चौरानवे में आने वाली थी और उसमें भी म्यूजिक nadeem shravan का था। जी हाँ दोस्तों, इसलिए इसका नाम बदलकर बाद में salaami कर दिया गया था और इस फिल्म में भी म्यूजिक nadeem shravan ने दिया था, इसलिए इस फिल्म के गाने बहुत ही ज़्यादा सुपरहिट थे।
तो दोस्तों अभी हमने salaami film का audio cassette review देखा एवं इसके गानों की झलकियां भी आपको सुनाई एवं इस फिल्म से जुड़ी कुछ अनसुनी बातें भी आपको बताई। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरी मेहनत अच्छी लगी होगी। यदि अच्छा लगा है तो लाइक करना और वीडियो अच्छा लगा है तो आप भी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना कि इस फिल्म का कौन सा गाना आपको सबसे ज़्यादा पसंद था। चलिए मिलते हैं उन्नीस सौ तिरानवे किसी अगली कैसेट के अगले रिव्यू के साथ। जब तक के लिए बहुत बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।